नमस्कार, आई फॉर यू चैनल में आपका स्वागत है। ये चैनल हमेशा से ही शिक्षा जगत में छात्रों और शिक्षकों के भविष्य के लिए रिपोर्टिंग करती है। इसी क्रम में यह Cl-9th का एनसीईआरटी का पहला चैप्टर भौगोलिक खोजें का दूसरा सीरीज, जिसमें 20 महत्वपूर्ण प्रश्न है, जिसका उपयोग बीपीएससी द्वारा लिए जाने वाले एग्जाम वैसे शिक्षक जिनका विषय सामाजिक विज्ञान रहेगा तथा उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए इतिहास रहेगा, उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह उन्हीं के उद्देश्य से बनाया गया है। इसके पहले मैंने सीरीज वन Cl-9th के एनसीईआरटी के लिए सीरीज वन तैयार किया था और ये सीरीज टू है। इसमें खास बात का यह ध्यान रखा जा रहा है कि कोई भी क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिस ना हो। हर पेज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया जा रहा है ताकि कहीं से भी क्वेश्चन मिस ना हो और अनावश्यक क्वेश्चन को नहीं लिया जा रहा है। तो हमारे व्यूअर्स जो सामाजिक विज्ञान और इतिहास विषय के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो हमें पूरा उम्मीद है कि आप शत प्रतिशत इस क्वेश्चन को कर पाएंगे और आपको बहुत सारा प्रश्न इससे मिलेगा, क्योंकि आपको सिलेबस से ज़्यादा पढ़ना नहीं है, लेकिन हाँ, एनसीईआरटी को छोड़ना नहीं है। और एक बात मैं बता दूं कि यदि आप गाइड से पढ़ते हैं तो उसमें कई तरह के आंसर में त्रुटि रहती है। प्रश्न तो सही होता है लेकिन आंसर में त्रुटि रहती है, इसलिए कहीं गाइड से बेहतर है एनसीईआरटी बुक का लाइन वाइज लाइन स्टडी। यदि आपके पास समय का अभाव है तो एक विशेष शिक्षक के द्वारा, जो खुद एक शिक्षक अभ्यर्थी हैं, अपने साथ साथ आपके लिए तैयारी कर रहे हैं और आपके लिए मटेरियल्स परोस रहे हैं। तो ज़्यादा बात नहीं करते हुए ये वैसे शिक्षक तथा वैसे नाइन्थ के छात्र जिन्होंने अपना पढ़ाई स्टार्ट किया है, वे भी इसका पाठ करेंगे, पठन करेंगे। तो आइए दूसरा सीरीज में पहला प्रश्न लेते हैं। वास्को डिगामा ने भारत की खोज कब की? बहुत ही आसान क्वेश्चन लेकिन इंपॉर्टेंट। वास्को डिगामा ने भारत की खोज जो है चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में की थी। इसके पहले मैं बता दूं कि यूरोपियों के द्वारा जो है पंद्रहवीं शताब्दी में भौगोलिक खोजें प्रारंभ हो गई थी। इसके पहले मैंने देखा कि किस प्रकार जेरूसलम पर आक्रमण से, मतलब धर्म युद्ध की वजह से इनके मार्ग में रुकावट आई, कुस्तुनतुनिया पर तुर्की के अधिकार होने से इनके व्यापार में बाधा आई तो ये भौगोलिक खोजों की तरफ मुड़े। इसी क्रम में वास्को डिगामा ने भारत की खोज की चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं, वास्को डिगामा कहाँ का यात्री था? पुर्तगाल का। तो मेरे व्यूअर्स, आप इसमें देखेंगे ज़्यादातर जो यात्री है, लोग हैं, पुर्तगाल से रिलेटेड है, क्योंकि उस समय दौड़ में जो है, भौगोलिक खोजों के दौड़ में वो पुर्तगाल और स्पेन ही पहले कूदे थे, ठीक है, इसलिए ज़्यादातर ये यात्री जो है पुर्तगाल से रिलेटेड है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, वास्को डिगामा किस रास्ते भारत पहुंचा? तीसरा प्रश्न है, वास्को डिगामा किस रास्ते भारत पहुंचा? तो सही जवाब है उत्तम आशा अंतरीप। क्या आंसर? उत्तम आशा अंतरीप। चलिए चौथा प्रश्न, वास्को डिगामा उत्तम आशा अंतरीप होते हुए भारत के किस तट तक पहुंच गया? वास्को डिगामा उत्तम आशा अंतरीप होते हुए भारत के किस तट तक पहुंच गया? तो सही है भारत के मालाबार तट, यानी केरल के कालीकट। वास्को डिगामा जो है उत्तम आशा अंतरीप के रास्ते भारत के मालाबार तट तक पहुंच गया, यानी केरल के कालीकट। आइए व्यूअर्स, आपने देखा कि ये सारे क्वेश्चन वास्को डिगामा से रिलेटेड थे, तो मैंने कोशिश किया है एक भी क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एनसीईआरटी से छूट नहीं पाए और आप कम समय में जो है अधिक से अधिक और सटीक सही जवाब आप कर पाएंगे। आप इसमें गलती की एक प्रतिशत भी गुंजाइश नहीं है, क्योंकि अन्य स्रोतों, बुक, अपने नॉलेज तथा पूरा जांच परख के आंसर यहाँ पर लिखा जाता है। तो आइए आप पांचवा प्रश्न देखते हैं, भारत में वास्को डिगामा का स्वागत किसके द्वारा किया गया? तो सही जवाब है केरल में स्थानीय शासक जमोरिन द्वारा। भारत में वास्को डिगामा का स्वागत किसके द्वारा किया गया? तो केरल में स्थानीय शासक जमोरिन द्वारा। आइए छठा प्रश्न देखते हैं, भारत के एक व्यापारी जिसकी भेंट वास्को डिगामा से दक्षिण अफ्रीका में हुई। तो सही जवाब है अब्दुल मजीद। जी हाँ, भारतीय व्यापारी अब्दुल मजीद था जिसकी भेंट वास्को डिगामा से दक्षिण अफ्रीका में हुई थी और उसी ने भारत आने का रास्ता बताया था वास्को डिगामा को। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न देखते हैं, वास्को डिगामा को भारत आने का मार्ग किसकी सहायता से मिला? तो अभी मैंने बताया अब्दुल मजीद से। चलिए आठवां प्रश्न, अमेरिका को कोलंबस ने किस महाद्वीप का हिस्सा समझा? अमेरिका को कोलंबस ने किस महाद्वीप का हिस्सा समझा? भारतीय उपमहाद्वीप का। ठीक है, तो चौदह सौ बिरानवे ईस्वी में अमेरिका ने अमेरिका को अमेरिका की खोज की कोलंबस के द्वारा, क्रिस्टोफर कोलंबस के द्वारा, और उसने इसे क्या समझा? ये भारतीय उपमहाद्वीप का हिस्सा है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, कोलंबस ने अमेरिका के निवासियों को क्या कहा?
स्वाभाविक है, जब वो उसको भारतीय उपमहाद्वीप का हिस्सा समझा था तो वहाँ के यात्रियों को रेड इंडियंस कहा था, क्योंकि वो रेड कलर से संबंधित है, वहाँ के स्थानीय लोगों के कलर से संबंधित है, और चूँकि वो भारतीय उपमहाद्वीप का समझा था इसलिए उसको रेड इंडियन कह दिया। आइए दसवां प्रश्न देखते हैं, अमेरिगो वेस्पुची कहाँ का यात्री था? तो अमेरिगी वेस्पुची जो है स्पेन का यात्री था। ठीक है, अमेरिगी वेस्पुची स्पेन का यात्री था। अगला प्रश्न देखते हैं, नई दुनिया को विस्तार से किसने ढूंढा? तो सही जवाब है अमेरिगो वेस्पुची। आपने देखा कि क्रिस्टोफर कोलंबस के द्वारा अमेरिका की खोज की गई थी, लेकिन विस्तार से जब खोज की बात होती है तो अमेरिगो वेस्पुची ने ही खोजा था और इसी के नाम पर अमेरिका का नामकरण भी हुआ था। आइए देखते हैं इसी संदर्भ में एक प्रश्न, किसके नाम पर अमेरिका का नाम पड़ा? तो सही जवाब है अमेरिगो वेस्पुची के नाम पर। ठीक है, और चलिए तेरहवां प्रश्न, कब तथा किसने पूरी दुनिया का चक्कर जहाज से लगाया? यह भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। तो सही जवाब है 1519 ईस्वी में मैगलन ने पूरी दुनिया का चक्कर लगाया था। चौदहवां प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया की खोज किसने की? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हमें जानना चाहिए ऑस्ट्रेलिया की खोज किसने की? कैप्टन कुक ने। चलिए पंद्रहवां प्रश्न जो है वह है न्यूजीलैंड के द्वीपों का पता किसने लगाया? न्यूजीलैंड के द्वीपों का पता किसने लगाया? तो ये भी कैप्टन कुक ने। कहने का मतलब कैप्टन कुक के द्वारा दो महत्वपूर्ण भौगोलिक खोज हुई, एक ऑस्ट्रेलिया की खोज हुई और दूसरा न्यूजीलैंड की खोज हुई। तो आप इसको ध्यान में रखेंगे। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, न्यू फाउंडलैंड के द्वीपों का पता किसने लगाया? तो सही जवाब है सर जॉन और सेबास्टियन कैबोट। सर जॉन और सेबास्टियन कैबोट ने न्यू फाउंडलैंड के द्वीपों का पता लगाया था। चलिए सत्रहवां प्रश्न, पुर्तगाली राजकुमार जिसने भौगोलिक खोजों को प्रोत्साहन दिया। तो सही आंसर है राजकुमार हेनरी द नेविगेटर. वो राजकुमार कौन थे? हेनरी द नेविगेटर. कहाँ के थे ये? पुर्तगाली राजकुमार थे। तो हम काफ़ी सारा योगदान देखते हैं पुर्तगाल का, आ, तो ये काफ़ी याद रखने वाली बात है। हम्म, अगला प्रश्न है, स्पेन की रानी जिसने भौगोलिक खोजों को प्रोत्साहित किया। स्पेन की रानी जिसने भौगोलिक खोजों को प्रोत्साहित किया वो कौन थी महारानी? इसाबेला। इसाबेला और पुर्तगाल के राजकुमार हेनरी द नेविगेटर, इन दोनों ने भौगोलिक खोजों के लिए व्यापारियों को, आम लोगों को प्रोत्साहित किया था। आइए उन्नीस तक, उन्नीसवां क्वेश्चन में पढ़ते हैं, कब तक समस्त दुनिया की जानकारी यूरोप को हो चुकी थी? कब तक समस्त दुनिया की जानकारी यूरोप को हो चुकी थी? सही जवाब है सोलहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक।
सोलहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक लगभग समस्त दुनिया की जानकारी यूरोप को हो चुकी थी। आइए बीसवां और आज के सीरीज का, सीरीज दो का अंतिम प्रश्न, किस महाद्वीप को यूरोपीय द्वारा नई दुनिया कहा गया? किस महाद्वीप को यूरोपीय द्वारा नई दुनिया कहा गया? तो सही जवाब है अमेरिकी महाद्वीप को। अमेरिकी महाद्वीप को नई दुनिया कहा गया। तो मेरे व्यूअर्स, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगा आपको पढ़ने में और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग ढंग से इसको प्रस्तुत किया गया है। आप बिना मेहनत किए कम समय में तैयारी कर सकते हैं। आपको जब भी आप घर में लेटे हुए हैं आप या स्कूल में खाली समय में हैं, आप 10-15 मिनट का जो है ये वीडियो चलाकर आप रिवाइज कर सकते हैं और आपका एक प्रश्न भी छूटने वाला नहीं है। आसानी आसानी से आपकी तैयारी हो जाएगी। इसी तरह नाइन्थ क्लास का भी जो है और टेंथ क्लास का भी, दोनों का प्रथम प्रथम पार्ट का फर्स्ट फर्स्ट क्लास हो सकता है किसी सीरीज में दस ही क्वेश्चन हो, लेकिन दस या बीस क्वेश्चन से कम नहीं होगा किसी सीरीज में। तो कम इसलिए रखा गया क्योंकि आप बोरिंग फील ना करें, अभी हमारे पास समय है और आप टू द पॉइंट सटीक जानकारी जो है गाइड से बहुत ही बेहतर जानकारी आपको, क्योंकि इसमें गलत उत्तर होने की संभावना बिल्कुल नगण्य है। तो आपको यदि अच्छा लगा या आपको बुरा लगा तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर मेरा मार्गदर्शन जरूर करें और यदि आप चैनल पर पहली बार बने हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारा नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। Thanks for watching.